आप देख रहे हैं नवोदय टाइम्स पंजाब केसरी टीवी। कृषि कानून बिल के विरोध में जहां दिल्ली के बॉर्डर पर लगातार कृषि आंदोलन चल रहा है, वहीं अमेरिका में इसका जो प्रदर्शन है वो किस तरीके से अमेरिका के अंदर सपोर्ट मिल रहा है। हमारे साथ भारतीय मूल के निवासी गुरविंदर सिंह Khalsa जी हैं। Khalsa साहब, आप अमेरिका अमेरिका में रहते हैं, किस तरीके से कृषि आंदोलन को सपोर्ट मिल रहा है वहाँ से?
वहाँ पे अमेरिका में 10 लाख से ज़्यादा सिख रहते हैं। उनका तन मन धन से इस कृषि आंदोलन में सपोर्ट है और ये सपोर्ट बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि Khalsa एड नाम की जो संस्था है वो पूरे वर्ल्ड में सब जितना भी ह्यूमैनिटेरियन काम करती है। हम चाहते हैं कि उसको सपोर्ट हो ताकि उन उसके वजह से भी यहाँ पे सपोर्ट पहुँचे। इसके साथ साथ वहाँ के जो भारतीय मूल के जितने भी सिख अमेरिका में हैं वो अपने अपने गांव में सपोर्ट कर रहे हैं, अपने अपने शहरों में सपोर्ट कर रहे हैं, अपने अपनी ऑर्गेनाइजेशंस में सपोर्ट कर रहे हैं और सभी को तन मन धन से जो भी ज़रूरत है वो भेज रहे हैं।
अगर बात करें Khalsa एड की, आपने बात करी, पिछले दिनों उनको एक नोटिस भी हुआ था, क्या लगता है कि इससे जो है मनोबल जो है कहीं ना कहीं गिरता है?
हाँ जी। आपको पता ही कि सिखों का मनोबल किसी चीज़ से नहीं गिर, ऐसी चीज़ों से, ऐसी जो गिदड़ धमकियां हैं गवर्नमेंट की या किसी की, इनसे सिखों का ना कभी मनोबल गिरा है ना गिरता है। जितना भी सिख कौम ऐसी है, इसको जितना भी दबाएंगे उतना ही आगे से दस गुना होकर के आएगी, क्योंकि सिख कोई एक नहीं है, हर अकेला सिख सवा लाख है और तन मन धन से है। और सिखों में तो सेवा की भावना है। किसी सिखों का किसी गवर्नमेंट से या किसी कम्युनिटी से कोई आ, आ, कोई दुश्मनी नहीं है या उनसे कोई रोष नहीं है। रोष तो जो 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 गवर्नमेंट है, जो लोगों की गवर्नमेंट है, वो लोगों को ध्यान में रखकर कानून नहीं बना रही, उसके लिए ये प्रदर्शन है। प्रदर्शन और ये ये एजिटेशन जो है इसलिए है कि जिस चीज़ की किसानों को ज़रूरत नहीं थी आप उसको क्यों दे रहे हो। ये इस चीज़ के लिए है कि जो क्रोनी कैपिटलिज्म है, जो हिंदुस्तान की जो गवर्नमेंट का जो कॉर्पोरेट घरानों के साथ तालमेल हो करके उनको ज़्यादा फ़ायदा पहचान पहुँचाने के लिए ना केवल किसानों को बल्कि उन मजदूरों को, वो जो सत्तर करोड़, जो सत्तर परसेंट जो हम हिंदुस्तान की की आबादी है, उसको हाशिए में पहुंचाने के लिए जो गवर्नमेंट की कार्रवाई हैं उसको रोकने के लिए सिख कौम आगे आई है।
लेकिन लगातार तस्वीरों में भी देखने को मिला कि अमेरिका के अंदर भी किसानी के सपोर्ट में जो है आंदोलन हुए हैं, किस तरीके से वो आंदोलन की जो रूपरेखा है वहाँ पर रही है?
वहाँ पे बहुत कोऑर्डिनेटेड हुए हैं, जितने भी आंदोलन हुए हैं हर तकरीबन हर शहर में हुए हैं। और सबसे बड़ा जो आंदोलन हुआ है महापंचायत जो है कैलिफोर्निया में हुई है, क्योंकि सिखों सिख किसी एक प्रदेश में या एक सिटी में नहीं है। सिख तो हर तकरीबन हर दे हर स्टेट, पचास स्टेट हैं, हर स्टेट में हर हर बड़े शहरों में सिख रहते हैं और जहाँ जहाँ पे भी वो रहते हैं उन्होंने इसका आंदोलन किया और उन्होंने इनकी सपोर्ट की।
अच्छा, मौजूदा राष्ट्रपति की अगर बात करें, अमेरिका के अंदर अभी सरकार बनी है, पिछले जो राष्ट्रपति थे वो किस इनके उनके मुकाबले किस तरीके से सिखों के प्रति कैसा रवैया है इनका?
जो ट्रंप राष्ट्रपति थे उनका भी सिखों के प्रति बहुत अच्छा रवैया था, लेकिन हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि अगर उनका हमारे कौम के प्रति अच्छा रवैया है लेकिन दूसरों के लिए नहीं है तो हम हम उनके लिए सपोर्ट करेंगे। नहीं, सिख जो हैं वो देश और राष्ट्र के हित में खड़े होते हैं। किसी जो जो कौम हाशिए पे चली गई है, जो कौम मार्जिनलाइज्ड है, जो कौम जिस कौम को कोई नहीं सुनता, उस कौम के लिए खड़े होना हमारे लिए ज़रूरी है। सिखों के जो हैं ट्रंप के साथ बड़े अच्छे रिलेशन थे, लेकिन उसके बावजूद भी सिख मेजोरिटी ऑफ सिखों ने उसको उसके अगेंस्ट में वोट डाली, क्योंकि उनकी जो नीतियाँ थी वो इमिग्रेशन के खिलाफ थी और उनकी नीतियाँ जो थी गैर जो जो गैर गोरे हैं, जो अदर देन गोरे हैं, उनके जो नीतियाँ उनके खिलाफ थी, इसलिए उनको बाहर किया।
इमिग्रेशन की आपने बात करी है, इमिग्रेशन को लेकर आपने भी बहुत सारी जो है मुहिम छेड़ी हुई थी, लेकिन जिस तरीके से अभी मौजूदा हालात में आपने क्या मुहिम अमेरिका के अंदर छेड़ी हुई है?
हाँ जी। हमारा तो मेन ऐसे Sikh as a chairman of Sikh political action committee, हम तो ये हमारी मुहिम ये है कि अमेरिका के हर स्टेट में, हर स्कूल में हम Sikh History जो है उनके पब्लिक स्कूल में पढ़ाएं, क्योंकि पंद्रह मिलियन जो स्टूडेंट्स हैं वो हर साल हाई स्कूल पास करते हैं। हम चाहते हैं कि वो उनको सिखों के बारे में पता चले। ये एक सस्टेनेबल एफर्ट है।
तो लगता है कि सरकार वहाँ की जो है वो इस कार्य में आपके सपोर्ट कर रही है?
सरकार सपोर्ट कर रही है इस कार्य में, यस, बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रही है। वो, वो तो कई बार ये कहते हैं कि हमें तो पता ही नहीं था, अगर आप पहले भी कभी हमारे पास आते तो हम तब भी इसलिए कर इसका जो Sikh History है पब्लिक स्कूलों में लगाते।
तो बिल्कुल ये थे GurinderSinghKhalsa जिन्होंने नवोदय टाइम्स पंजाब केसरी से खास बातचीत की। दिल्ली से कमल कुमार कंसल, नवोदय टाइम्स पंजाब केसरी टीवी।